What's up people, welcome back to my channel. My name is Bhaskar. I hope you all are fine. दोस्तों अभी मैं रिकैप दे देता हूँ आपको हमने अभी तक क्या किया है। हमने Apache friends dot O R G से Xampp डाउनलोड कर लिया, हमने WordPress डॉट ओ आर जी से <clears throat> WordPress डाउनलोड कर लिया। दोनों के दोनों मेरे डाउनलोड फोल्डर में पड़े हुए हैं। ओके, मैंने क्या किया, Xampp को इंस्टॉल किया अपने डी ड्राइव के अंदर। ये देखिए Xampp फोल्डर, ठीक है। आपको क्या करना है, जो WordPress जो है ये आपकी फाइल, इसको Xampp के अंदर एच टी डॉक्स के नाम से एक फोल्डर मिलेगा आपको, वहाँ पे जाके पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद आपको क्या करना है, राइट क्लिक करके इसको एक्सट्रैक्ट करना है। जैसे ही आप एक्सट्रैक्ट करेंगे इसको, ये एक्सट्रैक्ट होके यहाँ पे WordPress के नाम से आ जाएगा, ठीक है। मैंने क्या किया हुआ, WordPress का प्रोजेक्ट नाम चेंज किया हुआ है, बाय डिफ़ॉल्ट WordPress देता है। WordPress को मैंने क्या कर दिया, WordPress tutorial, W P tutorial कर दिया, ठीक है। तो आप अपने हिसाब से कुछ भी नाम दे सकते हो। तो सिंपल है, इंस्टॉल किया Xampp और Xampp के एच टी डॉक्स के अंदर मैंने WordPress को सेव किया, उसको एक्सट्रैक्ट किया और प्रोजेक्ट का नाम अपने हिसाब से दे दिया, ठीक है। इतना हम पिछले वीडियो में भी डिस्कस कर चुके हैं। देन अभी क्या करना है, किस तरीके से आप इसे मैनेज करोगे, तो local host P H P my admin, यहाँ पे आप जाके अपना डेटाबेस बनाएंगे, बट ये काम नहीं करेगा। इसका रीज़न क्या है, जो आपने Xampp डाउनलोड किया है वहाँ से आपको पहले सर्वर और डेटाबेस यानी एसक्यूएल दोनों स्टार्ट करना पड़ेगा। तो मैंने Xampp ओपन किया, अपाचे सर्वर स्टार्ट किया, MySQL स्टार्ट किया, और जैसे ही मैं इसको अभी क्लिक करूँगा, आप देखिए विद इन फ्यू सेकेंड ये ओपन हो गया। ओके, डेटाबेस बनाने का तरीका सीधी सी बात है, डेटाबेस पे जाएंगे, डेटाबेस का नाम लिखेंगे। मैंने WordPress डाटाबेस दिया है डब्ल्यू पी डी बी, इसे मैं क्रिएट कर दूंगा। डेटाबेस क्रिएट हो गया, आप देख सकते हैं। अगर आप उसके डिलीट करना है तो ऑपरेशंस में जाके आप यहाँ से ड्रॉप द डेटाबेस कर सकते हो, इससे वो डिलीट हो जाएगा। ओके, तो सिंपल सा है, local host P H P my admin, ये आपको एड्रेस डालना है यहाँ पे, और ये आपका डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। आप डाटाबेस पे क्लिक करके आप एक नया डाटाबेस क्रिएट कर लेंगे, उसके बाद आप इसे भूल जाइए। अभी आपको क्या करना है, WordPress इंस्टॉलेशन करना है। तो आप क्या करोगे, लोकल होस्ट लिखोगे। लोकल होस्ट लिखने के बाद जो आपने फोल्डर बनाया है, क्या बनाया आपने, WordPress T U T, WordPress T U T आप लिखोगे, देन स्लैश डालोगे और उसके बाद WordPress देन एडमिन लिख दोगे। जैसे आप WordPress एडमिन लिखोगे या WordPress लॉगिन लिखोगे, वो अपने सेटअप मोड पे आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, इसका सेटअप करना है। किस तरीके से करेंगे, जैसे ही आपने एडमिन या लॉगिन लिखा, ये सेटअप कॉन्फ़िगरेशन आ गया। First of all language choose करना है आपको, कंटिन्यू कर देना है। उसके बाद आपको ये बता रहा है कि welcome to WordPress, before getting started we need some information on the database. तो आपको डेटाबेस का नेम, उसका यूज़र नेम, पासवर्ड सेट करना है, होस्ट नेम देना है, ठीक है। ये सब चीज़ें आपको करनी है। तो चलिए करते हैं, लेट्स गो।
अभी सबसे पहले आपको क्या करना है, डाटाबेस नेम बाय डिफ़ॉल्ट वही नेम है यहाँ पे डाटाबेस का। आपको क्या करना है, जो आपने डाटाबेस नेम बनाया है WordPress डाटाबेस, वो आपको नाम डालना है यहाँ पे, सही है। उसके बाद आप यूज़र नेम कुछ भी डाल सकते हो। यूज़र नेम वैसे यहाँ पे रहेगा रूट, ओके, क्योंकि हम लोकल होस्ट पे काम कर रहे हैं। पासवर्ड आप हटा सकते हैं। उसके बाद इसे लोकल होस्ट रहने दीजिए। ये टेबल प्रीफिक्स है। टेबल प्रीफिक्स का मतलब मैं बताता हूँ आपको, जो ये टेबल, ये जो डेटाबेस है इसके अंदर फर्दर टेबल्स बन जाएंगे आपकी। टेबल्स कैसी बनेंगी, जो ये देखिए Xampp में एच टी डॉक्स में जो हमने इसको एक्सट्रैक्ट करके यहाँ पे फोल्डर बनाया था डब्ल्यू पी टूट, उसके अंदर जैसे ये है ना आपका लॉगिन हो गया, उसके बाद मेल हो गया, लोड हो गया, ऐसे ऐसा क्या होगा डेटाबेस के अंदर ये सारा का सारा रिकॉर्ड क्या होगा डेटाबेस के अंदर जाएगा। तो डेटाबेस के अंदर क्या होगा, टेबल बन जाएंगी उसी तरीके से यहाँ पे इसके अंदर टेबल बन जाएंगी। तो टेबल के स्टार्टिंग के अंदर प्रीफिक्स क्या नाम होगा, वो क्या नाम देना चाहते हो आप, तो उस प्रीफिक्स को मैं देना चाहता हूँ WordPress tutorial, और बाकी का जो लॉगिन है, कमेंट है, वो सारा नाम इसके बाद से आना स्टार्ट होगा। मैं आपको दिखाऊंगा करके, आप इतना ध्यान रखो। डेटाबेस नेम में आप डेटाबेस का नाम रखो जो आपने क्रिएट किया था। इसके अंदर रूट रखेंगे क्योंकि हम लोकल होस्ट यूज़ करने वाले हैं। पासवर्ड आप मत रखना, इसको सेम रहने देना लोकल होस्ट, और प्रीफिक्स आप अपनी मर्जी से कुछ भी डाल सकते हो। देन मैं सबमिट कर रहा हूँ इसे। ओके, अब हम जो है इंस्टॉलेशन स्टार्ट कर रहे हैं। यहाँ पे कुछ सेकंड लगेंगे इसको इंस्टॉल होने में। जैसे ये इंस्टॉल हो जाता है उसके बाद फिर ये चीज़ें मांगना स्टार्ट कर देता है। तो अब ये मांग रहा है आपसे साइट का टाइटल। तो साइट का टाइटल कौन सा होता है, जैसे यहाँ पे ये लिखा हुआ है या ये लिखा हुआ है लोकल होस्ट, उस तरीके से साइट का टाइटल आप डब्ल्यू पी टी ओ टी कर सकते हैं। यूज़र नेम में मैं यूनियम डाल रहा हूँ, पासवर्ड के अंदर मैं डाल रहा हूँ P W O R D. Okay, ये आप अपनी मर्जी से कुछ भी डाल सकते हो। कंफर्म कर देना इसको, क्योंकि ये बोल रहा है वीक पासवर्ड, तो हमें कोई दिक्कत नहीं क्योंकि हम लोकल होस्ट पे काम कर रहे हैं, तो अपने ही कंप्यूटर में डाटा रहने वाला है, तो आप उसे वीक कर सकते हो। तो ईमेल मैं bhaskar at the rate verma dot com लिख सकता हूँ यहाँ पे। Confirm use weak password, start मैंने कर दिया इसे। जैसे ही WordPress ये इंस्टॉल हो जाएगा फिर मैं आपको डैशबोर्ड दिखाऊंगा WordPress का, जो हमने प्रीवियस वीडियो में आपको वेबसाइट पे दिखाया था WordPress की कि कैसा ऐसा डैशबोर्ड होता है, मतलब टूल क्या होता है आपका। देखिए अपना हो गया सेटअप इंस्टॉल। अब हमें क्या करना है, जस्ट लॉगिन करना है। लॉगिन के लिए आपको अपना यूज़र नेम और पासवर्ड एंटर करना है। यूज़र नेम मेरा यू नेम था, पासवर्ड था मेरा पी डब्ल्यू ओ आर डी, ठीक है। रिमेंबर भी क्लिक करके मैं लॉगिन कर रहा हूँ। ये चीज़ बार बार याद ना रखनी पड़े, आप इसको बुक मार्क कर सकते हो इन लिंक को, लॉगिन लिंक को, और जो ये पी एच पी का माई पी एच पी एडमिन है इसको आप बुक मार्क कर सकते हो। मैंने पहले से बुक मार्क कर रखा है माई पी एच पी, और दूसरा बुक मार्क मैंने कर रखा है ये WordPress वाला। ओके, तो ये आपका टूल आ गया, सही है। ये टूल है जिसके थ्रू आप अपनी वेबसाइट के पेज बनाओगे, वहाँ पे पोस्ट करोगे, कमेंट्स, अपीयरेंस, थीम वगैरह आप जो है सिलेक्ट करोगे। ये आपका टूल है, ये आपका इंटरफेस है। ओके, मैं अपनी वेबसाइट दिखा देता हूँ जो बाय डिफ़ॉल्ट ये एक सिंपल सी वेबसाइट आपको बना के देता है, एक वेब पेज बना के देता है, वो मैं आपको दिखा देता हूँ कैसा लगता है। उसे एक्सेस करने के लिए अगेन लोकल होस्ट, Then W P T U T, ये हमारे प्रोजेक्ट का नाम था, तो यही हमारी वेबसाइट रहेगी इस टाइम पे, सही है। इसे जैसे ही मैं क्लिक करूँगा आप देखिए ये हमारी वेबसाइट बन के आ गई है इनके हिसाब से, ठीक है। ये इनका हेडर है, ये लोगो आ गया डब्ल्यू पी टी यू टी, ठीक है। ये इनके हेडिंग पार्ट आ गया, देन ये फर्दर चीज़ें आ गई, ये आपका फूटर आ गया, सही है। तो ये एक बेसिक सा इन्होंने स्ट्रक्चर बना के वेबसाइट का दे दिया। अब बाकी का काम यहाँ से होगा डैशबोर्ड से। हम कौन सी थीम इसके अंदर लगाना चाहते हैं, कौन से ऑप्शन कहाँ पे करना चाहते हैं, क्या कस्टमाइज़ करना चाहते हैं, मेन्यूज़ उसके अंदर डालना, लोगोज़ वगैरह डालना, उसका बैकग्राउंड चेंज करना, कलर चेंज करना, अपीयरेंस चेंज करना, ये सारी चीज़ हम आगे करने वाले हैं। So that's it guys, I hope you like the video, और मैं आशा करता हूँ कि वीडियो देखने के बाद आप प्रैक्टिस ज़रूर करेंगे इसे। मिलते हैं नई वीडियो नई टॉपिक के साथ, तब तक के लिए good bye, take care, keep learning, keep practicing and keep searching.